तो दोस्तों, बहुत लोग सोचते हैं कि investment कहाँ करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो गलत जगह पे अपना पैसा ट्रेड कर देते हैं या इन्वेस्ट कर देते हैं, उनका पैसा वहाँ फंस जाता है। तो दोस्तों, इसी के बारे में आज फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि क्या सही जगह है। बहुत लोग चाहते हैं कि इंट्राडे यानी आप 24 घंटे में पैसा को डबल कर लें। तो दोस्तों, ऐसा थोड़ा ही होता है। आप किसी भी प्लेटफॉर्म में जाते हैं तो वहाँ पे डबल करने के ही सोचते हैं। जैसे कि मानिए कि कोई शेयर मार्केट में होता है, कोई एसआईपी में करता है, कोई म्यूचुअल फंड में करता है, कोई एफडी में करता है, कोई ईपीएफ में करता है। तो दोस्तों, बहुत सारे पैसे को बढ़ाने का बहुत सारे ज़रिया हैं, जिसमें कोई ऐसा भी लोग हैं जो गलत रास्ता पकड़ लेते हैं और अपने प्रॉफिट के तो बात ही छोड़ो, लॉस भी करवा के आ जाते हैं। दोस्तों, क्या होता है कि बहुत सारे देखते हैं कि लोग किसी का वीडियो देख लिए और वहाँ पे देखे कि हाँ भाई, ये तो बहुत अच्छा खासा यहाँ से ट्रेड कर रहा है और ट्रेड से पैसा ले रहा है। दोस्तों, उसको उसका जो पीछे का रीज़न है, पीछे का नहीं जानते हैं, बस उसका प्रॉफिट ही जानना होता है उनको। कोई भी पोर्टफोलियो कोई आप चेक ही नहीं करते हैं, डायरेक्ट उसमें शेयर खरीद देते हैं या उसमें ट्रेड कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि अगला बंदा तो उसमें टाइम दिया है, उसको रिसर्च किया है, तो आप उसमें प्रॉफिट ले रहा है। आप तो नए हैं, बस आपने रेड और ग्रीन, रेड और ग्रीन, जैसे ग्रीन ऊपर जाया आपने सेल कर सेल कर दिया, जैसे आपका नीचे नीचे रेड आया आप बाय कर दिया। तो ऐसे थोड़ा होता है मार्केट में। मार्केट को समझना पड़ता है और मार्केट को पूरे तरीके से एनालिसिस किया जाता है कि हाँ मार्केट किस तरह है, ये क्या कर रहा है, पैसों को इन्वेस्ट कहाँ कर रहा है, किस तरह से मार्केट हमारा ग्रो करेगा। मानिए कि अगर आप बहुत सारे ऐसे हैं कि डेली इन डेली अगर 24 घंटे जिसमें 12 घंटा चलता है ना इंट्राडे, इंट्राडे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि दिन भर में 10 शेयर खरीदेंगे और 10 शेयर बेचेंगे। तो इससे क्या होता है कि बहुत सारे शेयर में लॉस करते हैं, प्रॉफिट करते हैं। तो इससे क्या होता है कि धीरे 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 धीरे, जैसे कि मानिए कि किसी ने लगातार 10 दिन खिला और 10 दिन उसने प्रॉफिट बनाया, ग्यारहवें दिन से क्या वो तो समझेगा कि मैं बहुत बड़ा शेयर हूँ, मैं यहाँ से पैसा कमा सकता हूँ। तो वो क्या करेगा, लिमिट बढ़ाएगा और फिर वहाँ पे धड़ाधड़ धड़ाधड़ शेयर खरीदते जाएगा और लॉस होते जाएगा। अब वो कवर के चक्कर में लग जाएगा और कवर के चक्कर में होते होते कितने सारे कर्जे लग उसके ऊपर हो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा। तो दोस्तों, यही लोग मार्केट में करते हैं कि डबल के चक्कर में अब जो पास होता है वो भी खो जाते हैं और कर्जा पे कर्जा, कर्जा पे कर्जा, प्रॉफिट कवर करने के लिए जो लॉस हुआ उसको कवर करने के लिए इतना ज़्यादा रुपये लगा देते हैं कि उनको कवर तो क्या, कर्जा इतना हो जाता है कि फिर वो मार्केट वहीं गलत बना के चले जाते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि बोलते हैं कि नहीं, ये शेयर मार्केट सब फेक है, वैसा है, वैसा मतलब कि बहुत सारे बात बोल के चले जाते हैं कि मैं उसको कभी देखूँगा नहीं। तो ऐसे थोड़े ही होता है, कोई भी चीज़ में टाइम लगता है। अगर किसी बच्चे को आप पढ़ा रहे हैं तो किस लिए पढ़ा रहे हैं? उसको पैसे कमाने के लिए पढ़ा रहे हैं, उसको एक अच्छा इंसान बनाने के लिए पढ़ा रहे हैं। तो उसमें आप अगर बीस से पच्चीस साल टाइम दे देते हैं तो क्या आप यहाँ पे, आप यहाँ पे तो डायरेक्ट पैसा कमाने हैं तो यहाँ पे टाइम नहीं दीजिएगा। तो कोई भी चीज़ को सीखने में टाइम लगता है, पैसा टाइम खोजता है, इन्वेस्ट समय पे इन्वेस्ट होता है। अगर आप चाहें कि तुरंत इन्वेस्ट करें और तुरंत प्रॉफिट, तो ऐसा थोड़ा ही होता है। किसी भी काम में टाइम टाइम लगता है और टाइम का वैल्यू होता है। जैसे ही आप टाइम दीजिएगा वैसे ही आपको यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट होगा। यूएस में एक बार क्या हुआ था कि एक सिक्योरिटी गार्ड जिसने चार चार साल के लिए उसने शेयर खरीद को छोड़ दिया था और और चालीस साल बाद उसको यूएस का टॉपर इन्वेस्टर के नाम में आ गया। तो ऐसे कैसे आया? क्योंकि उसने टाइम दिया। टाइम देने पे ही सब कुछ होता है, बगैर टाइम पे कुछ नहीं होता है। तो ऐसे आप किसी भी धड़ाधड़ धड़ाधड़ किसी भी इन्वेस्ट मत कीजिए और सोच समझ के किसी भी अगर पर्टिकल साइड में या पर्टिकल ऐप में या पर्टिकल किसी भी प्रकार का इन्वेस्टिंग है तो उसमें आप सोच समझ रिसर्च करके ही आप वहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए ताकि आपको वहाँ पे लॉस ना हो। तो दोस्तों यही छोटी सी वीडियो आप लोग के लिए था। और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।